नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। आज हम पढ़ने जा रहे हैं मुंशी प्रेमचंद जी का प्रसिद्ध निबंध साहित्य का उद्देश्य। वास्तव में साहित्य का उद्देश्य मुंशी प्रेमचंद के भाषण का लिखित रूप है। मुंशी प्रेमचंद ने यह व्याख्यान लखनऊ में आयोजित प्रगतिशील लेखक संघ के पहले बैठक के अवसर पर अध्यक्ष के रूप में दिया था। इस सम्मेलन का आयोजन सन 1936 में हुआ था। मुंशी प्रेमचंद जी ने इस आयोजन को साहित्य के इतिहास की एक स्मरणीय घटना कहा है। उनका मत था कि यह सम्मेलन भावों और विचारों के प्रचार के लिए आयोजित किया गया है, क्योंकि इसके पहले केवल भाषा के संबंध में विचार विमर्श किया जाता था कि साहित्य की भाषा कैसी होनी चाहिए, लेकिन पहली बार भावों और विचारों पर चर्चा के लिए यह सम्मेलन आयोजित किया गया। इस महत्वपूर्ण भाषण में प्रेमचंद जी ने साहित्य के स्वरूप को परिभाषित करने का प्रयास किया है। इसमें उन्होंने अपने विचारों को उद्धरणों के द्वारा व्याख्यायित किया है, अर्थात उदाहरणों के द्वारा बताया है। और भाषण के अंत में वे चिंतन, स्वाधीनता का भाव, सौंदर्य का सार, सृजन की आत्मा और जीवन की सच्चाइयों पर प्रकाश डालने वाले साहित्य को ही अपनी कसौटी पर खरा उतरने वाला साहित्य कहा है। उनका यह मानना है कि साहित्य सुलाने वाला नहीं अपितु गति, संघर्ष और बेचैनी पैदा करने वाला होना चाहिए। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इसके साथ ही हिंदी साहित्य में प्रगतिवाद प्रारंभ होता है, जिसकी समय सीमा है 1936 से 1943 ईस्वी। राजनीति के क्षेत्र में जिसे हम मार्क्सवाद कहते हैं, उसे ही साहित्य के क्षेत्र में हम क्या कहते हैं, प्रगतिवाद कहते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें मैं शुरू से अंत तक पूरी तरह से इस निबंध को, निबंध की व्याख्या करूंगा, तो यह बहुत ही आप लोगों के लिए उपयोगी होने जा रहा है, इसलिए शुरू से अंत तक मेरे साथ बने रहें। सज्जनों, यह सम्मेलन हमारे साहित्य के इतिहास में एक स्मरणीय घटना है। हमारे सम्मेलनों और अंजुमनों में अब तक आमतौर पर भाषा और उसके प्रचार पर ही बहस की जाती रही है। यहाँ तक कि उर्दू और हिंदी का जो आरंभिक साहित्य मौजूद है, उसका उद्देश्य विचारों और भावों पर असर डालना नहीं, केवल भाषा का निर्माण करना था। मुंशी प्रेमचंद जी यहाँ पर कहते हैं इसके पहले जितनी भी इस प्रकार की बैठकें और सम्मेलन और गोष्ठियाँ आयोजित की गई, उनमें सिर्फ भाषा पर विचार विमर्श किया गया कि साहित्य की भाषा कैसी होनी चाहिए, लेकिन साहित्य में किस प्रकार की भावनाओं, किस प्रकार के विचारों को अभिव्यक्त किया जाना, उस पर चर्चा नहीं किया गया।
मतलब यहाँ तक कि उर्दू और हिंदी का जो आरंभिक साहित्य मौजूद है उसका उद्देश्य विचारों और भावों पर असर डालना नहीं, केवल भाषा का निर्माण करना था। तो अब तक जो भी सम्मेलन, जो भी गोष्ठियाँ आयोजित की गई, उनमें विचारों और भावों पर कोई ज़्यादा जोर नहीं दिया गया, बल्कि सिर्फ भाषा का निर्माण करने, भाषा का सृजन करने, परिनिष्ठित और शुद्ध भाषा का निर्माण करना उसका मुख्य उद्देश्य था। वह भी एक बड़े महत्व का कार्य था। जब तक भाषा एक स्थायी रूप न प्राप्त कर ले, उसमें विचारों और भावों को व्यक्त करने की शक्ति ही कहाँ से आएगी। तो निश्चित रूप से अच्छी भाषा का निर्माण, अच्छी भाषा का सृजन भी जरूरी है, क्योंकि हमारे पास एक समर्थ और सक्षम भाषा होगी तभी वह हमारे विचारों और भावों को सही ढंग से अभिव्यक्त कर पाएगी। हमारी भाषा के पायनियरों ने, रास्ता साफ करने वालों ने हिंदुस्तानी भाषा का निर्माण करके जाति पर जो एहसान किया है उसके लिए हम उनके कृतज्ञ न हों तो यह हमारी कृतज्ञता होगी। मुंशी प्रेमचंद जी का यह मानना है कि हमारे पुराने नेताओं ने, पुराने साहित्यकारों ने जिस भाषा का निर्माण किया है, जिस हिंदुस्तानी भाषा का, हिंदुस्तानी भाषा का तात्पर्य है उर्दू और हिंदी मिश्रित हिंदी, मतलब वह उर्दू या वह भाषा जिसमें उर्दू और हिंदी दोनों का ही मिश्रण होता है, है ना, जिसमें तत्सम शब्द भी हों और अरबी फारसी के शब्द भी हों, संस्कृत के भी शब्द हों, अरबी फारसी के भी शब्द हों और विभिन्न भाषाओं के शब्द हों, पर मुख्य रूप परंतु मुख्य रूप से अरबी फारसी और हिंदी के शब्द हों, इन दोनों को मिलाने से जो भाषा बनती है उसे कहा जाता है हिंदुस्तानी भाषा। तो इसके लिए उन्होंने अपने पूर्वजों के प्रति, अपने पुराने साहित्यकारों के प्रति, जो अग्रज हैं, जो नेता हैं, उनके प्रति उन्होंने कृतज्ञता ज्ञापित किया है। भाषा साधन है, साध्य नहीं। उनका मानना है, मुंशी प्रेमचंद जी का मानना है कि भाषा क्या है, साधन है, अभिव्यक्ति का माध्यम है, वह हमारा लक्ष्य नहीं है। अब हमारी भाषा ने वह रूप प्राप्त कर लिया है कि हम भाषा से आगे बढ़कर भाव की ओर ध्यान दें और इस पर विचार करें कि जिस उद्देश्य से यह निर्माण कार्य प्रारंभ किया गया था वह क्यों कर पूरा हो। वास्तव में भाषा हमारी भावनाओं और विचारों की अभिव्यक्ति का माध्यम है। तो आज हमारी भाषा परिमार्जित हो चुकी है, शुद्ध हो चुकी है, सक्षम हो चुकी है। मतलब अब हमको भाषा के क्षेत्र में कुछ ज़्यादा कार्य करने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि अब हमको यह देखना है कि किस प्रकार से हमारी भाषा हमारे विचारों, हमारे भावों को अच्छी तरह से अभिव्यक्त कर सके। वही भाषा जिसमें आरंभ में बागो बहार और बैताल पचीसी की रचना ही सबसे बड़ी साहित्य सेवा थी, अब इस योग्य हो गई है कि उसमें शास्त्र और विज्ञान के प्रश्नों की भी विवेचना की जा सके और यह सम्मेलन इस सच्चाई की स्पष्ट स्वीकृति है। तो उनका कहना है कि प्रारंभ में मनोरंजक साहित्य लिखा जा रहा था। जिस भाषा में पहले मनोरंजन के लिए साहित्य लिखा जा रहा था, बैताल पचीसी, जो काल्पनिक होती थी पूरी तरह से, बागो बहार मतलब दुनिया की खूबसूरती का जिसमें वर्णन होता था, प्यार, मोहब्बत, इस कल्पना, इन सब चीज़ों में रचना करना ही सबसे बड़ी साहित्यिक सेवा थी। लेकिन वह भाषा अब इस योग्य हो गई है, समर्थ हो गई है कि उसमें शास्त्र और विज्ञान जैसे जटिल प्रश्नों की भी विवेचना कर सके, उनकी व्याख्या किया जा सके, और इसीलिए यह सम्मेलन आयोजित किया गया है। ठीक है, इसके बाद होता है भाषा बोलचाल की भी होती है और लिखने की भी होती है। उनके हिसाब से भाषा दो प्रकार की होती है, एक बोलचाल की भाषा होती है और एक लिखने की भाषा होती है। बोलचाल की भाषा तो मीर अम्मन और लल्लू लाल के ज़माने में भी मौजूद थी, और उन्होंने जिस भाषा की दाग बेल डाली वह लिखने की भाषा थी और वही साहित्य है। पहले भी बोलचाल की भाषा और साहित्य की भाषा अलग अलग होती थी, लेकिन जो पुराने लेखक हैं जैसे मीर अम्मन और लल्लू लाल, उन्होंने जिस भाषा की नींव डाली, जिस भाषा की बुनियाद डाली, वही लिखने की भाषा थी और वही साहित्यिक भाषा है, वही साहित्य है। बोलचाल के माध्यम से हम अपने करीब के लोगों पर अपने विचार प्रकट करते हैं और अपने हर्ष शोक के भावों का चित्र खींचते हैं। मतलब आम बोलचाल की भाषा में हम अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त करते हैं, अपने दुख को, अपनी खुशी को अभिव्यक्ति प्रदान करते हैं। और हाँ, वही काम साहित्यकार, वही काम लेखनी के द्वारा करता है। साहित्यकार भी वही काम करता है, लेकिन लिखने की भाषा अलग होती है। हाँ, उसके श्रोताओं की परिधि बहुत विस्तृत होती है और अगर उसके बयान में सच्चाई है तो शताब्दियों और युगों तक उसकी रचनाएं हृदयों को प्रभावित करती रहती हैं। उनका कहना है कि जो लेखक है तो उसका जो क्षेत्र होता है बड़ा ही व्यापक होता है, वह देश काल की परिधि या सीमाओं में बंधा हुआ नहीं होता है। और यदि उन्होंने किसी समाज की सच्चाई को बयान किया है, यथार्थ है यदि उसका साहित्य में, तो उसका जो साहित्य होता है वह कालजयी होता है और देश काल की सीमाओं को अतिक्रमण कर देता है और लाखों लोगों के हृदयों को प्रभावित करता है। इसलिए आज हम विदेशी साहित्य भी पढ़ते हैं और हमारे देश का साहित्य भी विदेशों में पढ़ा जाता है, अन्य भाषाओं में उसका अनुवाद होता है। तो ये रचनाएं जो होती है कालजयी होती है। परंतु मेरा अभिप्राय यह नहीं है कि जो कुछ लिख दिया जाए वह सबका सब साहित्य है। साहित्य उसी रचना को कहेंगे जिसमें कोई सच्चाई प्रकट की गई है, जिसकी भाषा प्रौढ़, परिमार्जित एवं सुंदर हो और जिसमें दिल और दिमाग पर असर डालने का गुण हो। तो उनका कहना है कि जो कुछ भी लिख दिया जाए, जो कि लिखित रूप में जो भी लिखा गया है वह साहित्य नहीं है, बल्कि साहित्य उस रचना को कहेंगे जिसमें यथार्थ हो, जिसमें जीवन की सच्चाई हो, जिसमें जीवन का यथार्थ और सच्चाई प्रकट की गई हो, जिसकी भाषा बहुत ही मैच्योर हो, प्रौढ़ हो, परिमार्जित हो, सुंदर हो, और इसके साथ ही साथ वह हमारे भावनाओं को उद्वेलित भी करे और जिसमें दिल और दिमाग पर असर डालने और प्रभाव डालने का भी गुण हो। और साहित्य में यह गुण पूर्ण रूप से उसी अवस्था में उत्पन्न होता है जब उसमें जीवन की सच्चाइयाँ और अनुभूतियाँ व्यक्त की गई हों। तो कैसा साहित्य हम पर प्रभाव डालता है? सिर्फ वही साहित्य हम पर अधिक प्रभाव डालता है जिसमें जीवन की सच्चाइयों और अनुभूतियों को यथार्थ परक ढंग से अभिव्यक्त किया गया हो। तिलस्माती कहानियों मतलब काल्पनिक कहानियों, भूत प्रेत की कथाओं और प्रेम वियोग के आख्यानों से किसी जमाने में हम भले ही प्रभावित हुए हों, पर अब उनमें हमारे लिए बहुत कम दिलचस्पी है। तो पहले जब कहानी लेखन की शुरुआत हुई, उपन्यास लेखन की शुरुआत हुई, जैसे बैताल पच्चीसी हो गया या फिर चंद्रकांता संतति हो गया, चंद्रकांता हो गया, तो इस प्रकार भूत प्रेत की जो कथाएं थी या फिर जो लव अफेयर जिसमें इश्क मोहब्बत की बातें की जाती थी, तो उससे हम पहले ज़रूर ऐसी कथा कहानियों से हम प्रेरित और प्रभावित हुए हैं, पर अब उसमें हमारे लिए कम दिलचस्पी है, क्योंकि समय के साथ साथ लिखने का तरीका भी बदल जाता है। इसमें संदेह नहीं कि मानव प्रकृति का मर्मज्ञ साहित्यकार राजकुमारों की प्रेम गाथाओं और तिलस्माती कहानियों में भी जीवन की सच्चाइयाँ वर्णन कर सकता है और सुंदर सौंदर्य की सृष्टि कर सकता है। इसमें उन्हें कोई डाउट नहीं है कि जो मानव की प्रकृति, जिसको मनोविज्ञान का ज्ञान है, मानव की प्रकृति उसकी अभिरुचियों का ज्ञान है, ऐसा साहित्यकार राजकुमार की प्रेम कथाओं में और काल्पनिक कहानियों में भी जीवन की सच्चाइयों को अभिव्यक्त कर सकता है, परंतु और, और सौंदर्य की सृष्टि भी कर सकता है, सौंदर्य का सृजन कर सकता है, बहुत ही अच्छा साहित्य हमको दे सकता है। परंतु इससे भी सत्य की पुष्टि ही होती है कि साहित्य में प्रभाव उत्पन्न करने के लिए यह आवश्यक है कि वह जीवन की सच्चाइयों का दर्पण हो। परंतु इसके बावजूद भी इस सत्य से कोई इनकार नहीं कर सकता, इस सच्चाई से कोई इनकार नहीं कर सकता कि वही साहित्य हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा प्रभाव डालता है जिसमें जीवन की सच्चाइयों का उल्लेख होता है, उनको अभिव्यक्ति प्रदान किया जाता है, जो यथार्थपरक साहित्य होता है। फिर आप उसे जिस चौखटे में चाहे लगा सकते हैं। चिड़े की कहानी और गुलाब बुलबुल की दास्तान भी इसके लिए, उसके लिए उपयुक्त हो सकती है। अब चाहे उस कहानी को आप कैसे भी, चिड़िया की कहानी आप सुनाएं या फिर जैसे पंचतंत्र है, हितोपदेश है, ऐसे कुछ भी कहानी आप सुनाएं, यदि उसमें जीवन की सच्चाई है तब उसमें सौंदर्य भी होगा। वास्तव में मुंशी प्रेमचंद जी का जो आदर्शवाद है उसे क्या कहा जाता है? आद-, यथार्थवादी है ना, उनका जो आदर्श है आदर्शोन्मुखी यथार्थवाद कहा जाता है। मुंशी प्रेमचंद का जो यथार्थवाद है उसे क्या कहा जाता है? आदर्शोन्मुखी यथार्थवाद। और जहाँ जीवन का यथार्थ रहेगा वहाँ पर सौंदर्य भी अपने आप आ ही जाता है। साहित्य की बहुत सी परिभाषाएं की गई हैं, पर मेरे विचार से उसकी सर्वोत्तम परिभाषा जीवन की आलोचना है। चाहे वह निबंध के रूप में हो, चाहे कहानियों के या काव्य के, उसे हमारे जीवन की आलोचना और व्याख्या करनी चाहिए। तो मुंशी प्रेमचंद जी ने क्या किया है? साहित्य क्या है? जीवन की आलोचना है। अब जीवन आलोचना क्या होता है? जैसा कि आप सब जानते हैं, आलोचना में अच्छे और अच्छे और बुरे दोनों ही प्रकार की बातें आती हैं। मतलब गुण दोष का दोष का जो विवेचन किया जाता है, किसी चीज के गुण दोष की जो विवेचना की जाती है, उस पर विचार विमर्श किया जाता है, उसे कहा जाता है आलोचना।
मुंशी प्रेमचंद जी ने साहित्य की कैसे परिभाषित किया है? मतलब साहित्य जीवन की आलोचना है, उसमें जीवन के अच्छे बुरे गुण दोष सभी चीज़ों पर विचार विमर्श किया जाना चाहिए। अब चाहे वह साहित्य निबंध के रूप में लिखा हो या कहानियों के रूप में लिखा हो या काव्य के रूप में लिखा हो, उसको हमारे जीवन की आलोचना करनी चाहिए, गुण दोष का विवेचन करना चाहिए और हमारे जीवन की व्याख्या भी करनी चाहिए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट बात है जो प्राय परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो इन्होंने साहित्य को जीवन की आलोचना कहा है। हमने जिस युग को भी पार किया है उसे जीवन से कोई मतलब न था। हमारे साहित्यकार कल्पना की एक सृष्टि खड़ी करके उसमें मनमाने तिलस्म बांधा करते थे। कहीं फिसाने अजायब की दास्तान थी, कहीं दास्ताने ख्याल की और कहीं चंद्रकांता संतति की। इन आख्यानों का उद्देश्य केवल मनोरंजन था और हमारे अद्भुत प्रेम रस की तृप्ति। साहित्य का जीवन से कोई लगाव है यह कल्पनातीत था। मतलब मुंशी प्रेमचंद जी कहते हैं, जैसे रीति काल में नायिका भेद पर काव्य लिखे जा रहे थे, काव्य लक्षण पर कविता लिखी जा रही थी, या उनके पहले जो भी रचनाएं रची जा रही थी, जो भी आख्यान, जो भी उपन्यास, जो भी कहानियां लिखी जा रही थी, वो किस पर केवल मनोरंजन के लिखे लिए लिखी जा रही थी। जैसे चंद्रकांता संतति है, चंद्रकांता है, बेताल पचीसी है इत्यादि। और उनका उद्देश्य क्या था? उनका उद्देश्य केवल मनोरंजन था, क्योंकि वे कल्पना पर आधारित था, क्योंकि उनके माध्यम से केवल लोगों का मनोरंजन करता था। परंतु साहित्य का कोई उद्देश्य भी हो सकता है, साहित्य जीवन से भी संबंधित हो सकता है, साहित्य में जीवन के यथार्थ की भी अभिव्यक्ति हो सकती है। यह कल्पनातीत था, ऐसा उस समय सोचा भी नहीं जाता था। कहानी कहानी है, जीवन जीवन। तो उस समय यह सोचा जाता था कहानी पूरी तरह से जीवन से अलग है, दोनों परस्पर विरोधी वस्तुएं समझी जाती थीं। उस समय कहानी और जीवन को अलग अलग ढंग से देखा जाता था। कवियों पर भी व्यक्तिवाद का रंग चढ़ा हुआ था। प्रेम का आदर्श वासनाओं को तृप्त करना था और सौंदर्य का आंखों को। उस समय जो कवि थे उन्होंने केवल अपनी निजी अनुभूतियों का वर्णन करने को ही कवि का कर्म समझते थे। और प्रेम का आदर्श क्या था? वासनाओं को तृप्त करना था, वासनाओं की पूर्ति करना ही प्रेम का लक्ष्य था, और सौंदर्य का आंखों को। मतलब कोई सुंदर चीज हमने देखा तो हमारी आंखें तृप्त होनी चाहिए, और प्रेम की परिणति किसमें होनी चाहिए? वासना की तृप्ति में होनी चाहिए, ऐसा माना जाता था। तो इस प्रकार उन्होंने रीति काल को यहाँ पर क्रिटिसाइज किया है, उसकी आलोचना की है। इन्हीं श्रृंगारिक भावों को प्रकट करने में कवि मंडली अपनी प्रतिभा और कल्पना के चमत्कार को दिखाया करती थी, क्योंकि जो अधिकांश जो कवि हुआ करते थे वे राजाओं के आश्रित हुआ करते थे, और इसीलिए वे केवल श्रृंगारिक भावों को प्रकट करते थे, नायिका भेद के बारे में बताते थे और रोमांस के बारे में बताते थे, और कवि मंडली में अपने समूह में अपनी प्रतिभा और कल्पना के चमत्कार दिखाया करते थे। पद्य में कोई नई शब्द योजना, नई कल्पना का होना दाद पाने के लिए काफी था, चाहे वह वस्तु स्थिति से कितनी दूर ही क्यों न हो। तो उस समय क्या किया जाता था? नए नए तरीके से शब्द योजना किए जाते थे, शब्दों को इस प्रकार से सजाया जाता था, कोई नई कल्पना की जाती थी ताकि लोगों का प्रशंसा प्राप्त हो, राजाओं से प्रशंसा मिले, अपने समकालीन कवियों से प्रशंसा मिले, चाहे भले ही वह सच्चाई से कितनी भी दूर क्यों न हो। आशियाना और कफस, वर्क और खिरमन की कल्पनाएँ, विरह दशाओं के वर्णन से निराशा और वेदना की विविध अवस्थाएँ इस खूबी से दिखाई जाती थीं कि सुनने वाले दिल थाम लेते थे। और आज भी इस ढंग की कविता कितनी लोकप्रिय है, इसे हम और आप खूब जानते हैं। तो उस समय जो कविताएँ की जाती थी, जो कविताएँ लिखी जाती थी, जिसमें इश्क, मोहब्बत और संयोग और वियोग का जो चित्रण होता था, उसको सुनकर लोग अपना दिल थाम लेते थे, वाह वाह कर उठते थे। और आज भी इस प्रकार की कविताएँ मंच में बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हैं, इसे हम और आप खूब जानते हैं। लेकिन वास्तव में ये जीवन की सच्चाई से कोसों दूर होती हैं। निसंदेह काव्य और साहित्य का उद्देश्य हमारी अनुभूतियों की तीव्रता को बढ़ाना है, पर मनुष्य का जीवन केवल स्त्री पुरुष प्रेम का जीवन नहीं है। मतलब अब तक जो साहित्य लिखा जा रहा था उसमें केवल जीवन के रूप में स्त्री पुरुष के प्रेम के जीवन का ही उल्लेख किया जा रहा था। तो भले ही काव्य का उद्देश्य अथवा साहित्य का उद्देश्य हमारी अनुभूति मतलब हमारे फीलिंग्स की इंटेंसिटी को बढ़ाना है। काव्य और साहित्य का उद्देश्य क्या है? भले ही हमारे फीलिंग्स और इमोशंस की इंटेंसिटी को बढ़ाना है, हमारी अनुभूतियों की तीव्रता को बढ़ाना है, लेकिन मनुष्य का जीवन केवल स्त्री पुरुष का प्रेम नहीं है, बल्कि स्त्री पुरुष का प्रेम जीवन का एक छोटा सा हिस्सा है। क्या वह साहित्य जिसका विषय श्रृंगारिक मनोभाव और उनसे उत्पन्न होने वाली विरह, व्यथा, निराशा आदि तक ही सीमित हो, जिसमें दुनिया और दुनिया की कठिनाइयों से दूर भागना ही जीवन की सार्थकता समझी गई हो, हमारी विचार और भाव संबंधी आवश्यकताओं को पूरा कर सकता है। तो उनका कहना है कि एक ऐसा साहित्य जिसमें केवल विरह व्यथा का ही वर्णन हो, जिसमें केवल श्रृंगारिक मनोभावों का वर्णन हो और जिसमें जीवन से पलायन हो। जीवन से पलायन मतलब जीवन से पलायन से तात्पर्य है जीवन की कठिनाइयों से दूर भागना, जीवन के यथार्थ से दूर भागना। और इसे यदि साहित्य की सार्थकता समझी जाए, जीवन की सार्थकता समझी जाए, तो यह ऐसा विचार और भाव संबंधी हमारी आवश्यकताओं को क्या यह पूरा कर सकता है? तो बिल्कुल भी नहीं कर सकता। श्रृंगारिक मनोभाव <clears throat> मानव जीवन का एक अंग मात्र है और जिस साहित्य का अधिकांश इसी से संबंध रखता हो वह उस जाति और उस युग के लिए गर्व करने की वस्तु नहीं हो सकता और न उसकी सुरुचि का ही प्रमाण हो सकता है। मतलब यदि किसी साहित्य में, किसी राष्ट्र के साहित्य में केवल श्रृंगारिक मनोभावों का वर्णन किया गया हो तो यह उस राष्ट्र के लिए, उस समाज के लिए, उस युग के लिए गर्व करने की वस्तु नहीं हो सकता, क्योंकि श्रृंगारिक मनोभाव क्या है, श्रृंगार की जो भावना है वह हमारे जीवन का एक छोटा सा अंग है, पूरा जीवन नहीं है। और ना ही यह उस समाज या उस राष्ट्र की अच्छी रुचि या सुरुचि का प्रमाण हो सकता है कि केवल उसमें श्रृंगार का ही वर्णन हो, जो क्योंकि श्रृंगार जीवन का एक छोटा सा हिस्सा है।
क्या हिंदी और क्या उर्दू कविता में दोनों की एक ही हालत थी? हिंदी और उर्दू दोनों में एक ही प्रकार की रचनाएं लिखी जा रही थी, श्रृंगार और इश्क मोहब्बत और विरह व्यथा की। उस समय साहित्य और काव्य के विषय में जो लोक रुचि थी उसके प्रभाव से अलिप्त रहना सहज न था। उस समय लोगों की जो रुचि थी, लोगों की रुचि क्या थी? वे कल्पना की दुनिया में रहना चाहते थे, यथार्थ से दूर रहना चाहते थे, मनोरंजन चाहते थे। और इसीलिए जो समाज में जैसी परिस्थितियां होती हैं उसी के अनुरूप साहित्यकार क्या करता है, काव्य अथवा साहित्य का सृजन करता है। तो वह उनकी मजबूरी भी थी। सराहना और कद्रदानी की हवस तो हर एक को होती है, मतलब लोगों से प्रशंसा पाना, लोगों से सराहना पाना, इसकी इच्छा हर व्यक्ति में होती है। कवियों के लिए उनकी रचना ही जीविका का साधन थी और कविता की कद्रदानी रईसों और अमीरों के सिवा और कौन कर सकता था। तो अधिकांश जो कवि थे उस समय राजाओं के आश्रित रहा करते थे, अमीरों के आश्रित रहा करते थे, इसलिए कवि काव्य की रचना उनकी जीविका का साधन थी। और जो कविता की कद्रदानी, कविता का महत्व का आकलन कौन कर सकता था? जो रईस थे, जो अमीर थे। इसलिए हमारे कवियों को साधारण जीवन का सामना करने और उसकी सच्चाइयों से प्रभावित होने के या तो अवसर ही न थे, या हर छोटे बड़े पर कुछ ऐसी मानसिक गिरावट छाई हुई थी कि मानसिक और बौद्धिक जीवन रह ही न गया था। इसलिए जो कवि थे वे जीवन की सच्चाइयों का उल्लेख करने, जीवन के यथार्थ का वर्णन करने से बहुत ज़्यादा डरते थे, क्योंकि उससे उनकी रोजी रोजगार छिन जाने का उनको खतरा था। और उसमें उनकी मानसिक स्थिति भी ऐसी नहीं थी, उनका स्टैंडर्ड भी इतना अच्छा नहीं था कि वे कोई अच्छा साहित्य वे लिख सकें जिसमें यथार्थ और सच्चाई का अवलंबन किया गया हो। तो ये ऐसा था, है ना, इस पर आधारित साहित्य नहीं लिखा जा रहा था। हम इसका दोष उस समय के साहित्यकारों पर ही नहीं रख सकते। साहित्य अपने काल का प्रतिबिंब होता है। जो भाव और विचार लोगों के हृदयों को स्पंदित करते हैं वही साहित्य पर भी अपनी छाया डालते हैं। ऐसे पतन के काल में लोग या तो आशिकी करते हैं या अध्यात्म और वैराग्य में मन रमाते हैं। तो इस प्रकार उन्होंने कहा है कि हम पूरी जिम्मेदारी सिर्फ हम साहित्यकारों या कलाकारों पर नहीं डाल सकते, कवियों पर नहीं डाल सकते, क्योंकि उस जो साहित्य होता है समाज का दर्पण होता है, साहित्य अपने समाज का प्रतिबिंब होता है। तो साहित्यकार तो वही लिखेगा जो लोग पढ़ेंगे, जो लोग सुनेंगे। तो ऐसे जब पतन के काल में क्या करते हैं लोग, इश्क मोहब्बत की शायरी करते हैं, आशिकी करते हैं, प्यार मोहब्बत करते हैं, और कुछ लोग आध्यात्म और वैराग्य में मन लगाते हैं, कुछ लोग साधु संत भी हो जाते हैं। जब साहित्य पर संसार की नश्वरता का रंग चढ़ा हो चढ़ा हो और उसका एक एक शब्द नैराश्य में डूबा हो, समय की प्रतिकूलता के रोने से भरा हो और श्रृंगारिक भावों का प्रतिबिंब बन गया हो, तो समझ लीजिए कि जाति जड़ता और ह्रास के पंजे में फंस चुकी है और उसमें उद्योग तथा संघर्ष का बल बाकी नहीं रहा। तो जी जो कालखंड ऐसा हो जो जीवन की नश्वरता से भरा हो, जिस कालखंड में ऐसी कविताएं लिखी गई हो जिसमें यह उल्लेख किया गया कि संसार नश्वर है, सब कुछ नश्वर है, सब कुछ समाप्त हो जाना चाहिए, जीवन प्रतिकूल है, बहुत ही कठिन है।
और श्रृंगार, श्रृंगारिक भावों का वर्णन करना ही कवि कर्म समझ लिया जाता है, तो ऐसा समझ लेना चाहिए कि वह समाज, वह राष्ट्र जड़ता और ह्रास के पंजे में फंस चुकी है, उसमें आगे बढ़ने की कोई क्षमता नहीं है, मतलब वह प्रगतिशील साहित्य नहीं है और उसमें किसी भी प्रकार का परिश्रम करने अथवा संघर्ष करने का न, न तो कोई इच्छा है और न ही उनमें क्षमता है। उसने ऊंचे लक्ष्यों की ओर से आंखें बंद कर ली है और उसमें से दुनिया को देखने समझने की शक्ति लुप्त हो गई है। तो ऐसा साहित्य और ऐसे साहित्यकारों ने दुनिया की सच्चाई से अपना मुख मोड़ लिया, अपनी आंखें बंद कर ली हैं और उनमें दुनिया को सही परिप्रेक्ष्य में देखने और समझने की क्षमता नहीं रह गई है। परंतु आज उनका कहना है, परंतु हमारी साहित्यिक रुचि बड़ी तेजी से बदल रही है। अब साहित्य केवल मन बहलाव की चीज़ नहीं है, मनोरंजन के सिवा उसका और भी कुछ उद्देश्य है। मुंशी प्रेमचंद जी कहते हैं कि अभी तक का जो साहित्य था उसका उद्देश्य था लोगों को मनोरंजन करना, लेकिन अब साहित्य का उद्देश्य बदल गया है, साहित्य का लक्ष्य बदल गया है। इस मनोरंजन के सिवा भी साहित्य का बहुत ही महत्वपूर्ण उद्देश्य है। अब वह केवल नायक नायिका के संयोग और वियोग की कहानी नहीं सुनाता, किंतु जीवन की समस्याओं पर भी विचार करता है और उन्हें हल करता है। मतलब अब क्या हो गया, अब जो साहित्य लिखा जा रहा है इसमें केवल ही नायक नायिका के प्रेम और वियोग, संयोग और वियोग की कहानी नहीं है, उसका आख्यान नहीं है, बल्कि वह यथार्थ जीवन की समस्याओं पर भी विचार करता है और उनके समाधान करने का प्रयास करता है। अब वह स्फूर्ति या प्रेरणा के लिए अद्भुत आश्चर्यजनक घटनाएं नहीं ढूंढता और न अनुप्रास का अन्वेषण करता है, किंतु उसे उन प्रश्नों से दिलचस्पी है जिनमें समाज या व्यक्ति प्रभावित होते हैं। तो आप कोई काल्पनिक चीज़ें, काल्पनिक घटनाएं नहीं ढूंढता, कोई आश्चर्यजनक बातें नहीं ढूंढता, अनुप्रास अलंकार का बहुत ज़्यादा प्रयोग नहीं करता, नई नई चीज़ों की उसमें प्रयोग नहीं करता अपनी कविताओं में, बल्कि उसे उन समस्याओं में दिलचस्पी है, उन प्रश्नों में दिलचस्पी है जिससे समाज या व्यक्ति प्रभावित होता है। उसकी उत्कृष्टता की वर्तमान कसौटी अनुभूति की वह तीव्रता है जिससे वह हमारे भावों और विचारों में गति पैदा करता है। तो वर्तमान समय में किस साहित्य को उत्कृष्ट कहा जाता है? उत्कृष्टता की कसौटी पर वर्तमान समय में कौन सा साहित्य खरा उतरता था, खरा उतरता है? तो वह साहित्य खरा उतरता है जो हमारे भावों और विचारों में गतिशीलता पैदा करता है, उसे आगे बढ़ाता है, उसे प्रगतिशील बनाता है, हमारे भावों और विचारों को द्वेलित करता है। ऐसा साहित्य आज वर्तमान की कसौटी पर खरा उतरता है। तो मेरी बातों को आप समझ पा रहे होंगे, मैं लाइन टू लाइन एक्सप्लेन कर रहा हूँ। आपकी कोई भी परीक्षा हो आप भली भांति इसको एक्सप्लेन कर पाएंगे और अपने शब्दों में बहुत ही शानदार उत्तर लिखकर आ पाएंगे। नीति शास्त्र और साहित्य शास्त्र का लक्ष्य एक ही है, केवल उपदेश की विधि में अंतर है। जैसे आप चाणक्य नीति पढ़ते हैं या फिर कोई साहित्य पढ़ते हैं तो दोनों का उद्देश्य एक ही है, लेकिन उपदेश देने के तरीके में अंतर है। नीति शास्त्र तर्कों और उपदेशों, ये तर्कों है ना, नीति नीति शास्त्र तर्कों और उपदेशों के द्वारा बुद्धि और मन पर प्रभाव डालने का प्रयत्न करता है। तो नीति शास्त्र कैसे उपदेश देता है? तर्कों के द्वारा, उपदेशों के द्वारा हमारे बुद्धि और मन को प्रभावित करने और हमें हमारे अंदर गुणों का विकास करने का प्रयास करता है। परंतु साहित्य ने अपने लिए मानसिक अवस्थाओं और भावों का क्षेत्र चुन लिया है। लेकिन साहित्य हमको कैसे उपदेश देता है, कैसे प्रभावित करता है? हमारी मेरे हमारी मेंटल डिस्पोजिशन, मानसिक अवस्थाओं और हमारे फीलिंग्स और इमोशंस, यह क्षेत्र होता है, वह साहित्य का क्षेत्र होता है। इसके माध्यम से वह हमें बदलाव लाता है। हम जीवन में जो कुछ देखते हैं या जो कुछ हम पर गुजरती है, वही अनुभव और वही चोटें कल्पना में पहुंचकर साहित्य सृजन की प्रेरणा करती हैं। तो किसी कवि को अथवा साहित्यकार को साहित्य सृजन की प्रेरणा कहाँ से मिलती है? तो जीवन में वह जो देखता है, जो महसूस करता है, उसके द्वारा जो भोगा गया यथार्थ है, या समाज में रहने वाले लोगों के द्वारा, राष्ट्र में रहने वाले लोगों के द्वारा जो भोगा गया यथार्थ है, अथवा साहित्यकार ने स्वयं जिन भावनाओं को महसूस किया है, समाज में जिन विसंगतियों को देखा है, जिन चोटों को, जिन अपमानजनक स्थितियों को का उसने सामना किया है, वही उसे साहित्य सृजन की प्रेरणा देती है। कवि या साहित्यकार, जैसे मुंशी प्रेमचंद की आप कफन कहानी को देख सकते हैं, या फिर उनकी जैसे ईदगाह कहानी को आप देख सकते हैं, या फिर उपन्यास तो उनके हैं ही, गोदान गबन इत्यादि, सेवा सदन, रंगभूमि इत्यादि। मतलब कम कहीं ना कहीं भोगा हुआ यथार्थ अवश्य होता है। कवि या साहित्यकार में, और इसमें कल्पना के माध्यम से भोगे गए यथार्थ को कल्पना के माध्यम से जब अभिव्यक्त कर देता है, तब एक बहुत ही अच्छा साहित्य निर्मित हो जाता है। कवि या साहित्यकार में अनुभूति की जितनी तीव्रता होती है, मतलब उसके फीलिंग्स और इमोशंस जितने इंटेंसिटी के साथ वो महसूस करता है, मतलब फीलिंग्स एंड इमोशंस की जितनी तीव्रता होती है, जितनी इंटेंसिटी होती है कवि या साहित्यकार में, उसका अनुभव, उसकी अनुभूति जितनी तीव्र होती है, उसकी रचना उतनी ही आकर्षक और ऊंचे दर्जे की होती है। मतलब बहुत ही इमोशनल होना पड़ता है, सेंटिमेंटल होना पड़ता है एक अच्छे साहित्य के लिखने के लिए, दूसरों के दुख दर्द को महसूस करने के लिए, ताकि उन भावनाओं का वह साधारणीकरण कर सके और पाठक और श्रोता भी साहित्यकार के फीलिंग्स और इमोशन को भली भांति समझ सके। जिस साहित्य से हमारी सुरुचि ना जागे, मतलब हमारे अंदर अच्छी रुचियों का विकास ना हो, आध्यात्मिक और मानसिक तृप्ति ना मिले, हमें शक्ति और गति ना पैदा हो, हमारा सौंदर्य प्रेम न जागृत हो, जो हमें सच्चा संकल्प और कठिनाइयों पर विजय पाने की सच्ची दृढ़ता ना उत्पन्न करे, वह आज हमारे लिए बेकार है, वह साहित्य कहाने का अधिकारी नहीं है। तो मुंशी प्रेमचंद कितने बड़े विद्वान थे, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि साहित्य के बारे में उनके विचार कितने भी प्रौढ़ और परिमार्जित हैं।
मतलब जिस साहित्य के द्वारा हमें अच्छी रुचि जागृत ना हो, जिसके द्वारा हमको आध्यात्मिक तृप्ति न मिले, मानसिक तृप्ति न मिले, मतलब हमारे यहाँ कॉन्फिडेंस पैदा ना हो, गति पैदा ना हो, कोई चेंजेस ना हो, कोई परिवर्तन ना हो, चीज़ों को देखने के संबंध में हमारा सौंदर्य बोध जागृत ना हो, जो हमारे अंदर कोई सच्चा संकल्प ना उत्पन्न कर सके और कठिनाइयों पर विजय पाने की क्षमता ना उत्पन्न कर सकते, हमारे अंदर दृढ़ता ना उत्पन्न कर सके, ऐसा साहित्य आज हमारे लिए बेकार है। वह साहित्य कहाने का अधिकारी नहीं है, क्योंकि यह उन्होंने व्याख्यान दिया था 1936 ईस्वी में और उस समय हमारा देश परतंत्र था। तो समझ सकते हैं इसमें उनके जो विचार हैं बहुत ही क्रांतिकारी विचार हैं उनके अंदर। पुराने जमाने में समाज की लगाम मजहब के हाथों में थी, हाथ में थी। मतलब पुराने समय में जो समाज था वह किसके द्वारा नियंत्रित होता था? धर्म के द्वारा नियंत्रित होता था, मजहब के द्वारा नियंत्रित होता था। मनुष्य की आध्यात्मिक और नैतिक सभ्यता का आधार धार्मिक आदेश था और वह भय या प्रलोभन से काम लेता था। पुण्य पाप के मसले उसके साधन थे। पुराने समय में जो समाज है अथवा जो राष्ट्र है, उसकी जो लगाम है, उसका जो नियंत्रण है, वह धर्म के हाथों में था। और उस समय जो आध्यात्मिक और नैतिक सभ्यता का आधार क्या था? धार्मिक आदेश था। और वह उनका अनुपालन क्यों सुनिश्चित करता था? क्योंकि उसे पाप और पुण्य के उसमें फंसा दिया गया था कि यह करोगे तो धार्मिक दृष्टि से पाप है और ऐसा करोगे तो धार्मिक दृष्टि से तुमको पुण्य मिलेगा। तो पाप और पुण्य की परिधि में ही उसका जीवन चल रहा था और उनके धर्म ग्रंथों में, मजहबी ग्रंथों में, धार्मिक ग्रंथों में जो भी उन्हें उपदेश दिए गए थे और पाप और पुण्य की जो व्याख्या की गई थी, उसी के आधार पर ही वह नियंत्रित होता था। अब साहित्य ने यह काम अपने जिम्मे ले लिया है, लेकिन अब धार्मिक ग्रंथ नहीं बल्कि साहित्य का यह काम है कि वह लोगों को नियंत्रित करे, समाज को नियंत्रित करे, उनमें नैतिकता और आध्यात्मिकता का विकास करे। और साहित्य का साधन सौंदर्य प्रेम है, सौंदर्य बोध है। वह मनुष्य में इसी सौंदर्य प्रेम को जगाने का प्रयत्न करता है। तो यहाँ पर साहित्य का उद्देश्य क्या हो गया? सौंदर्य बोध जागृत करना, लोगों में सौंदर्य बोध जागृत करना, सौंदर्य के प्रति प्रेम जागृत करना। ऐसा कोई मनुष्य नहीं जिसमें सौंदर्य की अनुभूति ना हो। मतलब ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है दुनिया में जो समझ ना पाए कि यह चीज़ सुंदर है या यह असुंदर है, है ना। किसी छोटे बच्चे को देखकर, किसी फूल को देखकर, आकाश में जो चिड़िया लोग चहचहाते हुए घूमते रहते हैं उनको देखकर, एक बहुत ही सुंदर सरोवर को देखकर, नदी को देखकर, ताजमहल को देखकर, जिसके मन में सौंदर्य की अनुभूति ना हो, ऐसा कोई मनुष्य नहीं है। साहित्यकार में यह वृत्ति जितनी ही जागृत और सक्रिय होती है, उसकी रचना उतनी ही प्रभावमयी होती है। मतलब साहित्यकार के अंदर सौंदर्य बोध जितना ज़्यादा होता है, जितना ज़्यादा जागृत और सक्रिय होता है, उसकी रचना उतनी ही प्रभावशाली होती है। प्रकृति निरीक्षण और अपनी अनुभूति की तीक्ष्णता की बदौलत उसके सौंदर्य बोध में इतनी तीव्रता आ जाती है कि जो कुछ असुंदर है, अभद्र है, मनुष्यता से रहित है, वह उसके लिए असह्य हो जाता है। तो कुछ उसकी अनुभूति की तीव्रता है ना, फीलिंग्स एंड इमोशंस की इंटेंसिटी, और दूसरा प्रकृति का निरीक्षण। प्रकृति में सौंदर्य के जो उपादान है, सौंदर्य के जो उपकरण है, जैसे नदी, पहाड़, झरने हैं, हरियाली है चारों तरफ, पक्षी हैं, इन सबको देखकर उसके मन में एक सौंदर्य बोध जागृत हो जाता है। और इसीलिए जो कुछ सुंदर नहीं है, जो कुछ अभद्र है, बेकार है, जो मनुष्यता से रहित है, जिसमें मनुष्य जैसे कोई गुण नहीं है, वह उसके लिए असह्य हो जाता है, है ना। जिसमें मानवीयता नहीं है, मानवीय भावनाएं जिनमें नहीं है, उस पर वह शब्दों और भावों की सारी शक्ति से वार करता है। तो इस प्रकार जो कुछ उसे पसंद नहीं आता उसकी वह आलोचना करता है। यूं कहिए कि वह मानवता, दिव्यता और भद्रता का बाना बांधे होता है। मतलब उसका मुख्य उद्देश्य क्या है? लोगों में मानवता उत्पन्न करना, दिव्यता उत्पन्न करना, भद्रता भद्रता उत्पन्न करना उसका मुख्य उद्देश्य होता है। जो दलित है, पीड़ित है, वंचित है, चाहे वह व्यक्ति हो या समूह, उसकी हिमायत और वकालत करना उसका फर्ज होता है। तो वास्तव में जो प्रगतिवादी जो चेतना है, प्रगतिशील साहित्य है, वह मार्क्सवादी विचारधारा से प्रेरित है। राजनीति के क्षेत्र में जिसे हम मार्क्सवाद कहते हैं, साहित्य के क्षेत्र में वह क्या है? प्रगतिवाद है। और प्रगतिवाद में किस बात की वकालत की जाती है? शोषक शक्तियों का विरोध किया जाता है और जो शोषित हैं उनकी हिमायत करना पड़ता है, उनकी वकालत किया जाता है। तो जो दलित हैं, पीड़ित हैं, वंचित हैं, जो डिप्राइव्ड क्लास है, चाहे कोई व्यक्ति हो या कोई समुदाय हो, तो उसकी हिमायत करना, उसका फेवर करना, उसकी वकालत करना, उसको सपोर्ट करना है, उसका दायित्व होता है। और उसकी अदालत समाज है, इस अदालत के सामने वह अपना इस्तगासा पेश करता है और उसकी न्यायवृत्ति तथा सौंदर्य वृत्ति को जागृत करके अपना यत्न सफल समझता है। तो साहित्यकार का उद्देश्य क्या होता है? जो दलित हैं, पीड़ित हैं, वंचित हैं, उनकी यथार्थ स्थिति को किसके सामने लेकर आना? समाज की अदालत के सामने लेकर आना। और उस समाज में क्या उत्पन्न करना? न्यायवृत्ति, न्याय के प्रति उसके मन में, न्याय के न्याय के संबंध में उसके मन में विचार विमर्श करना और उसमें वह बोध उत्पन्न करना जिसके माध्यम से वह सही न्याय कर सके समाज के वंचित और पीड़ित लोगों के साथ, और समाज के सौंदर्य बोध को भी जागृत करना उसका दायित्व होता है। और यदि वह ऐसा कर पाता है तो वह अपने प्रयास को सफल समझता है। जैसे कि आप पंच परमेश्वर कहानी में देख सकते हैं मुंशी प्रेमचंद जी का। तो यह उसका उद्देश्य हो गया। पर साधारण वकीलों की तरह साहित्यकार अपने मुवक्किल की ओर से उचित अनुचित सब तरह के दावे पेश नहीं करता, अतिरंजना से काम नहीं लेता, अपनी ओर से बातें नहीं करता। परंतु जैसे वकील होते हैं, वकील अपने जो मुवक्किल होते हैं उसको कोर्ट में उसका सजा ना मिले या फिर उसके फेवर में कहीं कहीं से दलीलें लेकर आता है। लेकिन साहित्यकार का काम ऐसा नहीं आता, ऐसा नहीं होता है। वह जानता है कि इन युक्तियों से वह समाज की अदालत पर असर नहीं डाल सकता है। लेकिन साहित्यकार ऐसा नहीं करता, उल्टा पुल्टा उटपटांग उटपटांग बातें लेकर नहीं आता।
ताकि समाज की जो अदालत है उस पर वह असर डाल सके और अपने मुवक्किल के फेवर में वह निर्णय करे, निर्णय करवा सके। उस अदालत का हृदय परिवर्तन तभी संभव है जब आप सत्य से तनिक भी विमुख न हो, नहीं तो अदालत की धारणा आपकी ओर से खराब हो जाएगी <clears throat> और वह आपके खिलाफ फैसला सुना देगी। तो जैसे आपने पंच परमेश्वर कहानी पढ़ा होगा या नहीं होगा तो पढ़ लीजिएगा। मतलब वह क्या करता है, जीवन की सच्चाइयों को लेकर आता है, जो भी सच्चाई है उसके माध्यम से वह समाज का हृदय परिवर्तन करने का प्रयास करता है। नहीं तो क्या होगा, वह कोर्ट अपने कोर्ट में केस हार जाएगा। वह कहानी लिखता है पर वास्तविकता का ध्यान रखते हुए मूर्ति बनाता है, पर ऐसी जिसमें सजीवता हो और भाव व्यंजकता भी। वह मानव प्रकृति का सूक्ष्म दृष्टि से अवलोकन करता है, मनोविज्ञान का अध्ययन करता है और इसका यत्न करता है कि उसके पात्र हर हालत में और हर मौके पर इस तरह आचरण करें जैसे रक्त मांस का बना हुआ मनुष्य करता है। तो भले ही साहित्यकार जब कोई कहानी लिखता है तब वह क्या करता है, वह मनोविज्ञान का गहराई से अध्ययन करता है और वह ऐसे पात्रों का सृजन करता है जो हमारे समाज के जीवंत प्रतीक होते हैं, जो हाड़ मांस के बने हुए साधारण मानव होते हैं। तो मानव की प्रकृति का, मानव के व्यवहार का वह भली भांति अध्ययन करता है। उसके आधार पर वह ऐसे पात्रों का सृजन करता है जो हाड़ मांस के बने हुए साधारण मनुष्य होते हैं और साधारण तरीके से अपना आचरण करते हैं। तो इसके लिए क्या जरूरी है, मनोविज्ञान का अच्छा ज्ञान होना चाहिए और समाज में रहने वाले लोगों की प्रकृति है, जो उनकी टेंडेंसी है, जो उसके नेचर है, उसका भली भांति उसे अध्ययन करना होता है। अपनी सहज सहानुभूति और सौंदर्य प्रेम के कारण वह जीवन के उन सूक्ष्म स्थानों तक जा पहुंचता है जहां मनुष्य अपनी मनुष्यता के कारण पहुंचने में असमर्थ होता है। लेकिन वास्तव में जो कवि का जो सौंदर्य बोध होता है, जो उसकी चेतना होती है, एक साहित्यकार की जो चेतना होती है, जो भावना और जो फीलिंग्स होते हैं, वे आम व्यक्ति से बहुत ही ज़्यादा श्रेष्ठ होते हैं, उदात्त होते हैं और लोगों के प्रति उसके मन में सहानुभूति होती है, सौंदर्य प्रेम होता है, उसके मन में सौंदर्य बोध होता है। इसीलिए वह ऐसी ऐसी बातों तक पहुंच जाता है, लोगों की भावनाओं को महसूस कर पाता है, उनका साधारणीकरण कर पाता है, जहां मनुष्य अपनी मनुष्यता के कारण पहुंचने में असमर्थ होता है। तो साहित्यकार, तो इसकी चेतना बहुत ही ज़्यादा उत्कृष्ट होती है। आधुनिक साहित्य में वस्तु स्थिति चित्रण की प्रवृत्ति इतनी बढ़ी है, बढ़ रही है कि आज की कहानी यथासंभव प्रत्यक्ष अनुभवों की सीमा से बाहर नहीं जाती। तो वास्तव में वर्तमान समय में, उनके समय में जो साहित्य लिखा जा रहा था, मुंशी प्रेमचंद के समय में धीरे धीरे परिस्थितियां बदल गई थी, तो यथार्थवादी साहित्य बहुत ज़्यादा लिखा जा रहा था और जो यथार्थवाद था वह पूरी तरह से जीवन के अनुभवों की सीमा से बाहर नहीं था। मतलब जीवन के द्वारा जो अनुभव महसूस, जीवन में जो अनुभव किया गया, जो महसूस किया गया, लोगों ने जो महसूस किया, साहित्यकारों ने जो महसूस किया प्रत्यक्ष अनुभव के द्वारा, उसी का उन्होंने वर्णन किया।
हमें केवल इतना सोचने से ही संतोष नहीं होता कि मनोविज्ञान की दृष्टि से सभी पात्र मनुष्यों से मिलते जुलते हैं, बल्कि हम यह इत्मीनान चाहते हैं कि वे सचमुच के मनुष्य हैं और ये लेखक ने यथासंभव उनका जीवन चरित्र ही लिखा है, क्योंकि कल्पना के गढ़े हुए आदियों में आदमियों में हमारा विश्वास नहीं है और उनके कार्यों और विचारों से हम प्रभावित नहीं होते। इसीलिए मुंशी प्रेमचंद जी के जो आदर्शवाद है इसे आदर्श उन्मुखी यथार्थवाद कहा जाता है। तो उनका कहना है कि वास्तव में कहानी या उपन्यास जो भी लिखे जा रहे हैं उनमें कैसे पात्र होने चाहिए, मतलब मनोविज्ञान की दृष्टि से सभी पात्र मनुष्य भी हों, लेकिन वास्तव में वे मनुष्य भी हों, है ना। और लेखक ने यथासंभव उनका यथार्थ रूप में चरित्र चित्रण किया है, क्योंकि कल्पना के माध्यम से जिन चरित्रों का निर्माण किया जाता है उसमें हमारा विश्वास नहीं है, ऐसा उनका कहना है। हमें इसका निश्चय हो जाना चाहिए कि लेखक ने जो सृष्टि की है वह प्रत्यक्ष अनुभवों के आधार पर की गई है और अपने पात्रों की जबान से वह खुद बोल रहा है। मतलब अपनी निजी अनुभूतियों को ही लेखक ने अथवा साहित्यकार ने अभिव्यक्ति प्रदान किया है, अथवा उन लोगों के भोगे हुए यथार्थ को उसने अभिव्यक्ति प्रदान किया है जो लोगों के प्रत्यक्ष अनुभवों के आधार पर आधारित है और अपने पात्रों के माध्यम से वह खुद बोल रहा है। जैसे कि आप गोदान में पढ़ेंगे तो एक पात्र है मेहता करके, प्रोफेसर मेहता, उनके माध्यम से हमको लगता है कि प्रेमचंद जी खुद ही बोल रहे हैं, तो यह उनका मानना है। इसलिए साहित्य को कुछ समालोचकों ने लेखक का मनोवैज्ञानिक जीवन चरित्र भी कहा है। इसलिए जो साहित्य है उसके कुछ समालोचक क्या कहते हैं, मनोवैज्ञानिक जीवन चरित्र का है, लेखक का स्वयं का। जैसे आप शेखर एक जीवनी पढ़ेंगे, शेखर एक जीवनी जब आप पढ़ेंगे अज्ञेय जी का, तब आपको महसूस होगा कि लेखक ने अपने स्वयं के व्यक्तित्व को उसमें प्रतिबिंबित किया है। इसीलिए साहित्य को कुछ समालोचक ने क्या किया है, लेखक का मनोवैज्ञानिक जीवन चरित्र कहा है। मतलब साहित्य में लेखक का मनोविज्ञान ही पूरी तरह से अभिव्यक्ति पाता है। एक ही घटना या एक ही एक ही घटना या स्थिति से सभी मनुष्य समान रूप में प्रभावित नहीं होते। मतलब एक ही घटना लोगों को समान रूप से प्रभावित नहीं करता। हर आदमी की मनोवृत्ति और दृष्टिकोण अलग है। रचना कौशल इसी में है कि लेखक जिस मनोवृत्ति या दृष्टिकोण से किसी बात को देखे, पाठक भी उसमें उससे सहमत हो जाए, यही उसकी सफलता है। वास्तव में प्रत्येक व्यक्ति का अपना दृष्टिकोण होता है, निजी दृष्टिकोण होता है, लेकिन लेखक की सफलता किसमें है कि लेखक जो बात, लेखक ने जो लिखा है उससे पाठक पूरी तरह से सहमत हो जाए, भले ही किसी भी प्रकार की उसने मनोवृत्ति अथवा दृष्टिकोण से लिखा है, लेकिन उसकी सफलता किसमें है, पाठक को कन्विंस करना, पाठक उससे सहमत हो जाए, यही उसकी सफलता है। इसके साथ ही हम साहित्यकार से यह भी आशा रखते हैं कि वह अपनी बहुज्ञता और अपने विचार की विस्तृति से हमें जागृत करे, हमारे दृष्टि तथा मानसिक परिधि को विस्तृत करे। उसकी दृष्टि इतनी में इतनी सूक्ष्म, इतनी गहरी और इतनी विस्तृत हो कि उसकी रचना से हमें आध्यात्मिक आनंद और बल मिले।
तो यहाँ पर उनका क्या कहना है कि साहित्यकार से हम यह भी अपेक्षा रखते हैं कि साहित्यकार अपनी बहुज्ञता, बहुज्ञता मतलब विभिन्न विषयों का ज्ञान और उसका जो विचार होते हैं पूरे विस्तृत होते हैं, बहुत सारी बातों का ज्ञान होता है। तो वह क्या है, हमारे अंदर भी चेतना जागृत करे और हमारे सोचने समझने, हमारे दृष्टिकोण की जो परिधि है, जो सीमा है, उसका विस्तार करे और उसके दुनिया को देखने का जो दृष्टिकोण है इतना सूक्ष्म होना चाहिए, उसका ऑब्जर्वेशन इतना डीप होना चाहिए, इतना गहरा होना चाहिए और इतना विस्तृत होना चाहिए कि उसकी रचना के माध्यम से हमको आत्मा आध्यात्मिक आनंद भी मिले, है ना, मेटाफिजिकल हमको आनंद भी मिले, मेटाफिजिकल है ना, हैप्पीनेस, और बल भी मिले, मतलब हमारी चेतना भी जागृत हो, आध्यात्मिक चेतना, और हमारे अंदर कॉन्फिडेंस भी पैदा हो, बल भी मिले, ऐसा होना चाहिए। सुधार की जिस अवस्था में वह हो उससे अच्छी अवस्था आने की, अच्छी अवस्था आने की प्रेरणा हर आदमी में मौजूद रहती है। वास्तव में कोई भी व्यक्ति ऐसे नहीं कि हमेशा बुरा रहता है या बुरा रहना चाहता है, उसमें कुछ न कुछ अच्छाइयाँ जरूर होती हैं और अच्छी अवस्था में आने या अच्छा होने की संभावना हर व्यक्ति में मौजूद रहती है। हमें जो कमजोरियां हैं वह मर्ज की तरह हमसे चिमटी हुई, चिमटी हुई है। मतलब हमारे अंदर जो भी कमजोरियां हैं वह बीमारी की तरह है, उस बीमारी को हमको दूर करना है। जैसे शारीरिक स्वास्थ्य एक प्राकृतिक बात है और रोग उसका उल्टा, उसी तरह नैतिक और मानसिक स्वास्थ्य भी प्राकृतिक बात है और हम मानसिक तथा नैतिक गिरावट से उसी तरह संतुष्ट नहीं रहते जैसे कोई रोगी अपने रोग से संतुष्ट नहीं रहता है। स्वाभाविक रूप से प्रत्येक व्यक्ति को स्वस्थ रहना चाहिए और स्वस्थ रहने का उल्टा क्या होता है, बीमार रहना। तो इसी प्रकार कोई भी व्यक्ति बीमार रहना नहीं चाहता है, वह अपने रोग से संतुष्ट नहीं रहता, उससे दूर होना चाहता है, रोग को दूर करना चाहता है। वैसे ही हमारा नैतिक और मानसिक स्वास्थ्य भी नेचुरल चीज़ है कि हमको नैतिक रूप से मजबूत होना चाहिए, हमारा मानसिक स्वास्थ्य उत्तम होना चाहिए, हमारे अंदर किसी भी प्रकार का कॉम्प्लेक्स नहीं होना चाहिए, ना इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स होना चाहिए, ना सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स होना चाहिए, और ना ही कोई भी प्रकार की मानसिक बीमारियां होनी चाहिए। तो इसीलिए कोई भी रोगी होता है अपने रोग से संतुष्ट नहीं हो, नहीं होता। तो रोगी क्या करता है, वह सदा किसी चिकित्सक की तलाश में रहता है और उसी तरह हम भी इस फिक्र में रहते हैं कि किसी तरह अपनी कमजोरियों को परे फेंक कर अधिक अच्छे मनुष्य बने। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति यह प्रयास करता है कि हमारे अंदर जो भी कमजोरी है, जो भी बीमारी है, उसको हम दूर करें और हम एक अच्छे मनुष्य बने। इसीलिए हम प्रेरणा के लिए कि हमको प्रेरित करें, हमें सुधार करें, हम साधु फकीरों की खोज में रहते हैं, पूजा पाठ करते हैं, बड़े बूढ़ों के पास बैठते हैं, विद्वानों के व्याख्यान सुनते हैं और साहित्य का अध्ययन करते हैं। तो ये सब माध्यम है। हमारी नैतिक उन्नति, हमारी आध्यात्मिक उन्नति किस माध्यम से होगी? जब हम साधु संतों का संगत करेंगे, पूजा पाठ करेंगे, आध्यात्मिक किताबों को पढ़ेंगे, धर्म ग्रंथों का अध्ययन करेंगे, बड़े बूढ़ों के पास बैठेंगे, विद्वानों के व्याख्यान सुनेंगे और साहित्य का अध्ययन करेंगे, तो इन सब के माध्यम से हम अपने अंदर नैतिक और आध्यात्मिक चेतना जागृत कर सकेंगे और अपने आप को आ, और अच्छा व्यक्ति बना पाएंगे। और हमारी सारी कमजोरियों की जिम्मेदारी हमारी कुरुचि और प्रेम भाव से वंचित होने पर है।
मतलब हमारी सारी कमजोरी की जिम्मेदारी क्या है कि हमारे अंदर कुरुचि है, अच्छी रुचियां नहीं है, हमारे अंदर प्रेम नहीं है। जहाँ सच्चा सौंदर्य प्रेम है, जहाँ प्रेम की विस्तृति है, वहाँ कमजोरियाँ कहाँ रह सकती हैं। लेकिन जहाँ पर सौंदर्य है, जहाँ पर सौंदर्य की भावना है, सौंदर्य बोध है, जहाँ प्रेम का विस्तार है, वहाँ पर कमजोरियाँ नहीं रह सकती। मतलब हमारे अंदर प्रेम होना चाहिए। प्रेम ही तो आध्यात्मिक भोजन है और सारी कमजोरियाँ इसी भोजन के न मिलने अथवा दूषित भोजन के मिलने से पैदा होती है। तो प्रेम एक आध्यात्मिक भोजन है। प्रेम से क्या होता है? प्रेम के माध्यम से हमारे अंदर की सारी कमजोरियां दूर हो जाती हैं। और यदि हमारे अंदर प्रेम नहीं है तो क्या होगा? हम कमजोर हो जाएंगे, है ना। जैसे आदमी को अच्छा खाना नहीं मिलता तो वह क्या हो जाता है? कमजोर हो जाता है, बीमार हो जाता है। वैसे ही प्रेम आध्यात्मिक भोजन है। कलाकार हमें सौंदर्य की अनुभूति उत्पन्न करता है और प्रेम की उष्णता। तो कलाकार अथवा साहित्यकार क्या करता है? हमारे अंदर सौंदर्य बोध उत्पन्न करता है, सौंदर्य की अनुभूति उत्पन्न करता है और प्रेम की गर्माहट उत्पन्न करता है। हमारे हृदय, हमारे जीवन को प्रेम से भर देता है अपनी कला के माध्यम से। उसका एक वाक्य, एक शब्द, एक संकेत इस तरह हमारे अंदर जा बैठता है कि हमारा अंतःकरण प्रकाशित हो जाता है। मतलब हम जब किसी कविता अथवा साहित्य को जब पढ़ते हैं या फिर वो जिस तरह वह संकेत करता है, जिस तरह की बातों की व्याख्या करता है, तो हमारे हमको अंदर तक प्रभावित करता है और हमारे जीवन को प्रकाशित कर देता है, हमारे अंतरात्मा को, हमारे अंत अंतःकरण को वह प्रकाशित कर देता है, उज्जवल कर देता है। पर जब तक कलाकार खुद सौंदर्य प्रेम से छक कर मस्त न हो और उसकी आत्मा स्वयं इस ज्योति से प्रकाशित न हो, वह हमें यह प्रकाश क्यों कर दे सकता है? प्रश्न यह है कि सौंदर्य है क्या वस्तु? प्रकटता या प्रश्न निरर्थक सा मालूम होता है। लेकिन जब तक कोई कलाकार स्वयं ही प्रेम से भरा पूरा ना हो, उसके अंदर प्रेम छलक छलक करना बाहर निकल रहा हो, उसके अंदर प्रेम ना हो, जब तक उसके स्वयं की आत्मा प्रेम की ज्योति से प्रकाशित ना हो, तो क्या वह प्रकाश हमको दे सकता है? मतलब जिस स्रोत से हमको प्रकाश प्राप्त होता है, वह प्रकाश, वह स्रोत भी क्या होना चाहिए? प्रकाशित होना चाहिए, तभी हमको प्रकाश मिलेगा। जैसे बल्ब है, बल्ब जब तक स्वयं नहीं जलेगा तो क्या दूसरों को रोशनी दे सकता है? जो ट्यूबलाइट्स हैं, यदि वह स्वयं प्रकाशित नहीं होंगे तो क्या वे दूसरों को रोशनी दे सकते हैं? इसी तरह जो कलाकार पूरी तरह से प्रेम से भरा रहता है, जिसकी आत्मा प्रेम के प्रकाश से आलोकित रहती है, वही क्या करता है? दूसरों को रोशनी दे सकता है ज्ञान और प्रेम, ज्ञान और प्रेम की। लेकिन प्रेम, लेकिन सौंदर्य क्या कोई वस्तु है? वास्तव में यह प्रश्न निरर्थक सा मालूम होता है, क्योंकि सौंदर्य तो महसूस करने की चीज है, कोई वस्तु नहीं है। क्योंकि सौंदर्य के विषय में हमारे मन में कोई शंका संदेह नहीं है। हम किसे सौंदर्य कहते हैं? उन्होंने कहा है, मुंशी प्रेमचंद जी का कहना है, हमने सूरज का उगना और डूबना देखा है, तो क्या यह सौंदर्य है कि नहीं है? उषा और संध्या की लालिमा देखी है, सुंदर सुगंधी भरे फूल देखे हैं, मीठी बोलियां बोलने वाली चिड़ियां देखी हैं, कल कल निनादिनी नदियां देखी हैं, नाचते हुए झरने देखे हैं, यही सौंदर्य है। तो उन्होंने सौंदर्य का परिभाषित करते हुए कहा है, प्रकृति के प्रत्येक उपादान में हम जिन भी चीज़ों को देखते हैं वही सौंदर्य है।
सूरज का उगना डूबना, शाम के समय और सुबह के समय की जो लालिमा होती है, जो आसमान लाल दिखाई देता है, सुंदर खूब खूबसूरत फूल जो दिखाई देते हैं जिसमें खुशबू भी होती है, मीठी बोलने वाली चिड़िया होती है, चिड़ियों की चहचहाट होती है, कल कल बहने वाली नदियाँ होती हैं और जो झरने होते हैं, उन्मुक्त भाव से बहने वाले जो झरने होते हैं, यही सौंदर्य है। उन्होंने प्रत्येक के प्रकृति के प्रत्येक उपादान में सौंदर्य का दर्शन किया है। इन दृश्यों को देखकर हमारा अंतःकरण क्यों खिल उठता है? इसलिए कि इनमें रंग या ध्वनि का सामंजस्य है। मतलब जब हम इन चीज़ों के, इन दृश्यों को देखते हैं तो हमारा मन बहुत ही प्रफुल्लित हो जाता है, खुश हो जाता है, क्योंकि इनमें रंगों का सामंजस्य है, ध्वनि का सामंजस्य है। कल कल बहती हुई जो नदी है उसमें जो उसकी जो साउंड है हमको कितना अच्छा लगता है। जो फूलों का जो सौंदर्य है, एक निश्चित अनुपात में उसमें कलर रहते हैं फूलों में, हमको बहुत अच्छा लगता है। बाजों का स्वर साम्य अथवा मेली संगीत की मोहकता का कारण है। जब विभिन्न जो बाजे बजाए जाते हैं, जब विभिन्न वाद्य यंत्र बजाए जाते हैं, तो विभिन्न वाद्य यंत्रों में जो साम्य होता है, जो हारमोनी होती है, उसके माध्यम से ही हमको संगीत मोहक बजता है। अब कोई कुछ कभी बजा दे रहा है, कोई कुछ कभी बजा दे रहा है, जिसमें कोई हारमोनी नहीं है, कोई सामंजस्य नहीं है, तो क्या वह साउंड हमको अच्छा लगेगा? नहीं लगेगा। वह हमारे लिए केवल एक शोर है। हमारी रचना ही तत्वों के समानुपात में संयोग से हुई है, इसलिए हमारी आत्मा सदा उसी साम्य तथा सामंजस्य की खोज में रहती है। मतलब हमारे शरीर में जैसे क्षिति जल पावक गगन समीरा पंचतत्व या रचा शरीरा, ऐसे बोलते हैं ना, मतलब पांच तत्वों से हमारा मिलकर शरीर बना हुआ है। तो हमारे जीवन क्या चाहता है? साम्य चाहता है, सामंजस्य चाहता है, हारमोनी चाहता है। मतलब हमारे जीवन में जो सभी तत्व हैं एक निश्चित अनुपात में है। हमारा जो शरीर है उसको ईश्वर ने ऐसी रचना की है कि सभी तत्व एक निश्चित अनुपात में है। इसीलिए हमारी आत्मा क्या चाहती है? उसी तरह साम्य और सामंजस्य का खोज करती है, जिस हारमोनी में हमारे शरीर का, हमारी आत्मा का निर्माण हुआ है। और साहित्य कलाकार के आध्यात्मिक सामंजस्य का व्यक्त रूप है और सामंजस्य सौंदर्य की सृष्टि करता है, नाश नहीं। तो साहित्य क्या होता है? कलाकार के अंदर जो आध्यात्मिक सामंजस्य है उसके माध्यम से क्या है, साहित्यकार का निर्माण होता है। और सामंजस्य क्या होता है? सामंजस्य के माध्यम से सौंदर्य का सृजन होता है, सौंदर्य की सृष्टि होती है। सामंजस्य के द्वारा सौंदर्य का नाश नहीं होता है। वह इसमें वफादारी, सच्चाई, सहानुभूति, न्यायप्रियता और ममता के भावों की पुष्टि करता है। मतलब सौंदर्य बोध से क्या होता है, या फिर एक साहित्यकार क्या करता है, हमारे अंदर वफादारी उत्पन्न करता है, सच्चाई उत्पन्न करता है, सहानुभूति की भावना पैदा करता है, न्यायप्रियता की भावना उत्पन्न करता है और हमारे अंदर ममता के भावों को पुष्ट करता है, बढ़ाता है। जहाँ ये भाव हैं वहीं दृढ़ता है और जीवन है, और जहाँ इनका भाव है वहीं फूट, विरोध, स्वार्थ पड़ता है, द्वेष है, शत्रुता है और मृत्यु है। तो जहाँ पर यह सारी भावनाएं, वह जीवन सुदृढ़ होता है, सफल होता है। और जहाँ इनका भाव है वहाँ पर आपस में फूट की भावना होती है, एक दूसरे से विरोध होता है, स्वार्थपरता की भावना होती है, एक दूसरे से द्वेष होता है, शत्रुता होती है और यह मृत्यु के समान है।
यह बिलगाव, विरोध प्रकृति विरुद्ध जीवन के लक्षण है। जैसे रोग प्रकृति विरुद्ध आहार विहार का चिन्ह है। मतलब जो सामान्य प्राकृतिक चीज़ों का हम भक्षण नहीं करते हैं, उनको नहीं खाते हैं, तो हम बीमार पड़ जाते हैं। मतलब जो चीज़ें हमारे लिए ज़रूरी हैं, प्रकृति के विरुद्ध जिन चीज़ों का हम सेवन करते हैं, उनका खाते हैं, तो हम क्या हो जाते हैं, बीमार हो जाते हैं। वैसे ही ये विभिन्न प्रकार की जो निगेटिव एनर्जी है, जो निगेटिव भावनाएं हैं, वे यदि हमारे जीवन में आ जाते हैं तो वे क्या कर देते हैं, यह जीवन के विरुद्ध लक्षण है, जीवन के लक्षण नहीं है। प्रकृति से हम क्या सीखते हैं, जहाँ प्रकृति से अनुकूलता और साम्य है, वहाँ संकीर्णता और स्वार्थ का अस्तित्व कैसे संभव होगा। तो प्रकृति का गुण क्या है, अनुकूलता है। प्रकृति के साथ हमको अनुकूल रहना है, प्रकृति के साथ हमको साम्य स्थापित करना है। और जब ऐसा हम साम्य स्थापित कर लेते हैं लोगों के साथ, अपने सराउंडिंग के साथ, प्रकृति के साथ, अपने वातावरण के साथ, समाज के साथ, तो वहाँ पर संकीर्णता और स्वार्थ का अस्तित्व नहीं रहता। जब हमारी आत्मा प्रकृति के मुक्त वायुमंडल में पालित पोषित होती है तो नीचता और दुष्टता के कीड़े अपने आप हवा और रोशनी से मर जाते हैं। जैसे कोई बंद कमरा है जिसमें हवा और रोशनी नहीं है तो उसमें बहुत सारे कीड़े मकोड़े पैदा हो जाते हैं। लेकिन जब वही कमरा हम खोल देते हैं, उसमें अच्छी रोशनी और अच्छा हवा आने लगता है, तो अपने आप कीड़े मकोड़े सारे मर जाते हैं, घर साफ सुथरा लगने लगता है। तो इसी प्रकार हमारी आत्मा को क्या होना चाहिए, मुक्त होना चाहिए। इन क्षुद्र स्वार्थों से, निगेटिव एनर्जी से, निगेटिव फीलिंग्स एंड इमोशन से हमको दूर करना है, तभी हमारे अंदर अच्छी रोशनी और अच्छी हवा आएगी और हमारा जीवन क्या है, शुभता से, सुचिता से भर जाएगा। ठीक है, प्रकृति से अलग होकर अपने को सीमित कर लेने से ही ये सारी मानसिक और भावगत बीमारियां पैदा होती है। मतलब हमारा जीवन क्या है, प्रकृति से एकाकार होना चाहिए, एक रूप होना चाहिए, प्रकृति से हमको दूर नहीं होना चाहिए। क्योंकि जब हम प्रकृति से दूर होते हैं, अपने वातावरण से दूर होते हैं, तब हमारे अंदर मानसिक और भावना से संबंधित बीमारियां पैदा होती है। और साहित्य हमारे जीवन को स्वाभाविक बनाता है, स्वाधीन बनाता है। दूसरे शब्दों में उसी की बदौलत मन का संस्कार होता है, यही उसका मुख्य उद्देश्य है। तो वास्तव में हमारे अंदर साहित्य, साहित्य का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, हमारे अंदर उदात्त गुणों की सृष्टि करना, उदात्त गुणों का सृजन करना, हमारे जीवन को स्वाभाविक बनाना, स्वाधीन बनाना, और यही साहित्य का मुख्य उद्देश्य है। अब उनका कहना है कि प्रगतिशील लेखक संघ, प्रगतिशील लेखक संघ का ये जो नाम दिया गया है उनके विचार से गलत है। प्रगतिशील लेखक संघ यह नाम ही मेरे विचार से गलत है, उनका मुंशी प्रेमचंद जी का कहना है। आगे हम देखेंगे कि वे ऐसा क्यों कह रहे हैं। ये लेक्चर थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन मैं प्रत्येक लाइन को आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ जो परीक्षा में बहुत ज़्यादा उपयोगी होगा और जो रुचि लेंगे निश्चित रूप से इसको भली भांति समझ पाएंगे और परीक्षा में अच्छा उत्तर लिख कर आ पाएंगे। यूपीएससी के परीक्षा में भी यदि यह आता है तब आप इस उत्तर को लिख सकते हैं।
तो वह प्रगतिशील प्रगतिशील जो लेखक संघ है या उनके नाम उनके विचार से गलत है। मतलब साहित्यकार या कलाकार स्वभावगत प्रगतिशील होता है, वह हमेशा आगे की सोचता है। अगर यह उसका स्वभाव ना होता तो शायद यह साहित्यकार ही ना होता। मतलब प्रगतिशीलता एक साहित्यकार का मौलिक गुण है। जो आदमी प्रगतिशील नहीं रहेगा वह साहित्यकार हो ही नहीं सकता। कि वह यदि पुराने ढांचे में बंधा रहेगा तो वह कोई साहित्यकार नहीं हो सकता। उसे अपने अंदर भी एक कमी महसूस होती है और बाहर भी। तो साहित्यकार हमेशा सोचते रहता है, वह चिंतनशील प्राणी है। उसको अपने अंदर भी कुछ कमी महसूस होती है और अपने समाज और राष्ट्र में लोगों में भी कुछ कमी महसूस होती है, और इसी कमी को पूरा करने के लिए उसकी आत्मा बेचैन रहती है अपने साहित्य के माध्यम से। क्या कुछ ऐसा लिखूं, कुछ ऐसा करूं जिससे मेरी यह कमी दूर हो और समाज के लोगों में श्रेष्ठ गुणों का विकास हो। अपनी कल्पना में वह व्यक्ति और समाज को सुख और स्वच्छंदता की जिस अवस्था में देखना चाहता है वह उसे दिखाई नहीं देती। वास्तव में वह कल्पना करता है एक ऐसे समाज का जहाँ पर प्रत्येक व्यक्ति सुखी हो। एक ऐसे समाज की कल्पना करता है, ऐसे व्यक्तियों की कल्पना करता है जो हमेशा सुखी हो, स्वच्छंद हो, परंतु वह उसे दिखाई नहीं देता। इसलिए वर्तमान मानसिक और सामाजिक अवस्थाओं से उसका दिल कूटता रहता है, वह दुखी होता रहता है, उसके अंदर एक बेचैनी रहती है जब वह वर्तमान मानसिक और सामाजिक अवस्थाओं को देखता है। वह इन अप्रिय अवस्थाओं का अंत कर देना चाहता है जिससे दुनिया में जीने और मरने के लिए इससे अधिक अच्छा स्थान हो जाए। तो वह क्या चाहता है कि वह इन समस्याओं का निराकरण करना चाहता है। समाज में जो व्यक्त, समाज में जो व्याप्त परेशानियां हैं, जो कठिनाइयां हैं, जो विसंगतियां हैं, उनको वह दूर कर देना चाहता है, जिससे क्या है, वह एक और अच्छी दुनिया बनाना चाहता है ताकि यह दुनिया लोगों के रहने के लिए और उनके मरने के लिए भी वह दुनिया पहले से सुंदर हो जाए। और यही वेदना, यही पीड़ा, यही भाव उसके हृदय और मस्तिष्क को सक्रिय बनाए रखता है। मतलब उसको प्रेरणा कहाँ से मिलती है? इसी वेदना से, इसी पीड़ा से, लोगों की पीड़ा से, उनकी भावनाओं से उसको प्रेरणा मिलती है और उसके यही उसके हृदय और मस्तिष्क को सक्रिय बनाए रखता है। उसका दर्द से भरा हृदय इसे सहन नहीं कर सकता कि एक समुदाय क्यों सामाजिक नियमों और रूढ़ियों के बंधन में पड़कर कष्ट भोगता रहे। तो वास्तव में समाज के एक ऐसा तबका उस समय था या आज भी है जो दलित है, जो वंचित है, है ना, जो रूढ़ियों और सामाजिक नियमों और रूढ़ियों के बंधन में बंधा हुआ है, जो कष्ट भोग रहा है, है ना। तो ऐसी परिस्थितियों को बदल देना चाहते हैं। तो उनका भावुक हृदय, दर्द से भरा हृदय इसे सहन नहीं कर सकता, तो वह इन बंधनों को काट देना चाहता है, रूढ़ियों और नियमों के बंधनों को तोड़ देना चाहता है। तो क्यों ना ऐसे सामान इकट्ठा किया जाए कि वह गुलामी और गरीबी से छुटकारा पा जाए। वह इस वेदना को जितनी बेचैनी के साथ अनुभव करता है, उतना ही उसकी रचना में जोर और सच्चाई पैदा होती है। तो वास्तव में वह लोगों की पीड़ा को जितनी बेचैनी के साथ अनुभव करता है, फील करता है, उतनी ही उसकी रचना में क्या होता है, प्रभाव पैदा होता है, उसमें सच्चाई पैदा होती है। अपनी अनुभूतियों को वह जिस क्रमानुपात में व्यक्त करता है, वही उसकी कला कुशलता का रहस्य है। और जिस अनुपात में वह अपने फीलिंग्स और इमोशंस को एक्सप्रेस कर पाता है, है ना, जिस प्रपोर्शन में वह अपनी अनुभूतियों को, अपने फीलिंग्स को और अपनी इमोशंस को अपनी कला में अभिव्यक्ति प्रदान कर पाता है, अपने साहित्य में, अपनी कविता में, वही उसकी कला कुशलता का रहस्य है। मतलब जिसमें उसकी इंटेंसिटी दिखाई देती है, तीव्रता दिखाई देती है भावनाओं की, वही उसकी सफलता है। पर शायद इस विशेषता पर जोर देने की जरूरत इसलिए पड़ी कि प्रगति या उन्नति से प्रत्येक लेखक या ग्रंथकार एक ही अर्थ ग्रहण नहीं करता। जिन अवस्थाओं को एक समुदाय उन्नति समझ सकता है, दूसरा समुदाय असंदिग्ध अवनति मान सकता है। इसलिए कि यह साहित्यकार अपनी कला को किसी उद्देश्य के अधीन नहीं करना चाहता। उसके विचारों में कला केवल मनोभावों के व्यक्तिकरण का नाम है, चाहे उन भावों से व्यक्ति या समाज पर कैसा ही असर क्यों न पड़े। लेकिन कुछ साहित्यकार ऐसे भी होते हैं, और वास्तव में हमारे समाज में जैसे एक समुदाय किसी चीज़ को अच्छा समझता है, दूसरा समुदाय उसको अच्छा नहीं समझता। जैसे एक समुदाय क्या समझता है, मूर्ति पूजा को बहुत अच्छा समझता है कि मूर्ति पूजा करना बहुत ही अच्छा है, लेकिन दूसरा समुदाय क्या समझता है, यह मूर्ति पूजा बेकार की चीज़ है। तो अपनी अपनी आस्था है, अपना अपना विश्वास है। इसलिए साहित्यकार क्या करता है, कुछ साहित्यकार ऐसे होते हैं अपनी कला को किसी उद्देश्य के अधीन नहीं करना चाहते। उनका कहना है, कुछ साहित्यकारों का कहना है, भाई मैं तो अपने विचारों को, अपने मनोभावों का अभिव्यक्ति प्रदान करूंगा, चाहे उसे समाज या व्यक्ति पर कैसा भी असर पड़े। तो जब साहित्यकार को ऐसा लगता है कि मैं यदि एक पक्ष के बारे में लिखता हूँ तो दूसरा पक्ष नाराज हो जाएगा, दूसरे पक्ष के बारे में लिखता हूँ तो पहला पक्ष नाराज हो जाएगा, इसलिए मुझे इन सब पचड़े में नहीं पड़ना है। मुझे क्या करना है, मुझे जो अच्छा लगता है उसको मैं अभिव्यक्ति प्रदान करूंगा, अब चाहे इस पर व्यक्ति पर अथवा समाज पर कैसा भी असर पड़े। तो इस तरह के साहित्यकार क्या होते हैं, सही मायने में साहित्यकार नहीं होते हैं, ठीक है ना। उन्नति से हमारा तात्पर्य उस स्थिति से है जिससे हमें दृढ़ता और कर्म शक्ति उत्पन्न हो, जिससे हमें अपनी दुखावस्था की अनुभूति हो। हम देखें कि किन अंतर्बाह्य कारणों से हम इस निर्जीवता और ह्रास की अवस्था को पहुंच गए और उन्हें दूर करने की कोशिश करें। तो वास्तव में प्रगतिशीलता क्या है, उन्नति क्या है? उन्नति से तात्पर्य होता है कि हमें दृढ़ता पैदा हो, काम करने की भावना उत्पन्न हो, हमको पता चले कि हम किन कारणों से दुखी हैं, किन आंतरिक और बाहरी कारणों से हम क्यों दुखी हैं और हम क्यों इस प्रकार की स्थिति में पहुंच गए हैं, निर्जीवता वाली स्थिति में पहुंच गए हैं, ह्रास मतलब पतन की अवस्था में पहुंच गए हैं। तो आइए क्यों ना हम उन्हें दूर करने की कोशिश करें। हमारे लिए कविता के वे भाव निरर्थक हैं जिनसे संसार की नश्वरता का आधिपत्य हमारे हृदय पर और दृढ़ हो जाए, जिससे हमारे हृदय में हृदय में नैराश्य छा जाए। वे प्रेम कहानियां जिनसे हमारे मासिक पत्रों के पृष्ठ भरे रहते हैं हमारे लिए अर्थहीन है, अगर वे हमें हरकत और गर्मी पैदा नहीं करती। तो उनका कहना चाहिए कि हम हमारे लिए ऐसी कविता बेकार है जिसमें केवल जीवन की नश्वरता का वर्णन किया जाता है कि जीवन कितना नैराश्य नैराश्य से भरा हुआ है, निराशा से भरा हुआ है, जिसको पढ़कर हमारा मन बिल्कुल निगेटिव एनर्जी से भर जाता है।
तो ऐसी बहुत सारी प्रेम कहानियाँ पढ़ते रहते हैं तो जिस, जो हमारे लिए अर्थहीन है। अगर वे हमें हरकत और गर्मी पैदा नहीं करती, अगर हम ऐसी कहानियाँ पढ़ते हैं जो हमें को कोई मोटिवेट नहीं करता, तो ऐसी कहानियाँ बेकार हैं। अगर हमने दो नवयुवकों की प्रेम कहानी कह डाली पर उससे हमारे सौंदर्य प्रेम पर कोई असर ना पड़ा, और पड़ा भी तो केवल इतना कि हम उनकी विरह व्यथा पर रोए, तो इसमें हमें कौन सी मानसिक या रुचि संबंधी गति पैदा हुई? इन बातों से किसी जमाने में हमें भावावेश हो जाता रहा हो तो हो जाता रहा हो, पर आज के लिए वे बेकार हैं। इस भावोत्तेजक कला का अब जमाना नहीं रहा। अब तो हमें उस कला की आवश्यकता है जिसमें कर्म का संदेश हो। तो मुंशी प्रेमचंद यहाँ पर कहते हैं कि ऐसा साहित्य बेकार है जो हमारे अंदर कोई प्रेरणा पैदा नहीं करता, जिसके कारण हमारे मन में निराशा की भावना जागृत होती है। यदि हम दो प्रेमियों की प्रेम कहानी पढ़ रहे हैं, उनके विरह व्यथा पर दो रो रहे हैं और जो नायिका के सौंदर्य से हम अभिभूत हो रहे हैं, तो इससे हमको कौन सी मानसिक शांति या फिर रुचि पैदा हो रही है हमारे अंदर? तो हो सकता है किसी ज़माने में इस तरह की इमोशनल कहानियाँ हमारे लिए अच्छी और महत्वपूर्ण रही हों, लेकिन आज इस टाइप के भावोत्तेजक कला का ज़माना नहीं रहा जो हमारी भावनाओं को भड़का दे, बल्कि आज हमको एक ऐसी कला की आवश्यकता है जिसके अंदर कर्म का संदेश हो। तो यह जो लेक्चर थोड़ा लंबा हो गया है, यह पहला भाग है, बाकी हम देखेंगे दूसरे भाग में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।